हलो फैंज मेरा नाम है समित कपूर और मैं रंगरता हूँ यूट्यूब पे एक बहुत छोटा सा चैनल जिसका नाम है मनी गुरू जहां पे मैं ट्राय करता हूँ लोगों को सिखाने का ऑनलाइन के कुछ तरीकों से पैसा कमाने का जरिया उन में से एक मैथड है क्रिप्टो करंसी जो की मेरा एंड मेरी ओडियंस का अल टाइम फेवरिट है बट ऑन फिफ्ट अपरिल टूजन टाइटीन आर्बिया ने लिया एक ऐसा डिसीजन अगेंस क्रिप्टो करंसी और वर्चुल करंसी कि उन्होंने बैन कर दिया सभी बैंक् कर दिया कर दिया कि अगर बैंकिंग सेक्टर बैंक कर देते हैं क्रिप्टो करंसी का यूज करना तो क्या एंड लीगल एक्टिविटी वाले लोग यानिक एक आतंगवादी दूसरे आतंगवादी से फोन करके ये पूछेगा कि अब क्रिप्टो कुरंसी इंडिया में बैन होगी है तो अब तो मैं तेरे को क्रिप्टो कुरंसी भेजी नहीं पाऊंगा विल दैट हैपन? इट विल नेवर हैपन विकॉस उन लोगों को हमारे क्या रूल्स और रेगुलेशन है उन से कुछ लेना देना नहीं है हर चीज की कुछ पॉजिटिव एंड नेगिटिव होते है बट उसका मतलब यह नहीं कि अगर उसके कुछ नेगिटिव है तो उसको जड़ से ही खतम कर दिया जाए फॉर एक्जामपल अगर मैं बात करूँ सीग्रेट्स एंड तंबाकू की हमें पता है कि सीग्रेट्स एंड तंबाकू हर साल हजारों लाखों लोगों की जान लेते है बट स्टिल वो हमारे को मिलते है एंड उसका यूज हर व्यक्ति कर रहा है एंड हजारों लोगों की वो जान लेते हैं स्टिल झाल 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 बताना चाहिए सरकार को कि हाँ क्रिप्टो करन्सी से नुकसान नहीं हजारों फायदे भी है तो दोस्तो सरकार को यह एहसास नहीं है कि कितने हजारों लाखों करोडों लोगों का इस से घर का चूला चलता है तो आप भी जुड़िये इस मोहीम में हमारे साथ में और इखटे हम सब मिलके एक आवाज उठाएंगे I support crypto, we support crypto भगवान करें आप हमेशा आप हमेशा यहाँ पर मेरा RBI से यह नुरूद है कि आप अपने decision को दुबारा से consider करें क्यों? क्रिप्टो करणसी समस्या नहीं है क्रिप्टो करणसी समधान है क्रिप्टो करणसी समधान है बड़ी-बड़ी समस्याओं जैसे की counterfeit या knuckly note जिससे इंडिया आज तक जूजरा है क्योंकि आप क्रिप्टो करणसी को duplicate या फिर fake नहीं कर सकते क्रिप्टो करणसी eco-friendly है इसको बनाने के लिए cold की जरुद पढ़ती है ना की paper की क्रिप्टो करणसी हमारा आने वाला future है क्योंकि दुनिया के बहुत सारे देश इसकी तरफ जा रहे है और अगर इंडिया ने अभी इस वेगन में जंप नहीं किया तो आने वाले टाइम पे हम शिर्फ बाकी देशों को follow करते पर जाएंगे और again होगा हुआ ही एक डॉलर में 50 रुपे हमारे पास अभी मौका है कि हम क्रिप्टो करणसी और ब्लॉकचें टेक्नलोजी में पाइनियर बढ़ सकें इसमें आगे बढ़ सकें और हाँ एक और बात बोना चाहता हूँ क्रिप्टो करणसी टेरिस एक्टिविटीज और मनी लॉंडरिंग को बढ़ावा नहीं रेती यह सारी यह सारी चीह होती थी क्रिप्टो करणसी के एक्जिसेंस में होने से पहले भी तो मेरी अपील है आपसे अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो इसको जा से आदा लोगों के शेयर करिए और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक प्रिटिशन का लिंक है आप प्लीज जा कि उस प्रिटिशन को भरिए और क्रिप्टो करणसी का साथ दीजिए यकीन मानिए क्रिप्टो करणसी फ्यूचर है हमारे नहीं पुरी दुनिया का जैहिंद जैभारत नमस्तर दोस्तों मैं पॉस्पैंसींग फ्रॉम पॉस्पैंसींग डिशन इंडिया मार्केटिंग चैनल से दोस्तों आज पूरा वर्ल्ड टेक्नलोजी के मामले में काफी आगे जाता जाता है आप देखें अधर कंट्रीज में 4G, 5G, 6G की टेस्टिंग स्टार्ट हो चुकी है आज हमारे इंडिया में 3G भी अच्छी तरह से नहीं चाल पाता इसका सबसे बड़ा मेटर है कि हमारे हैं टेक्नलोजी को आगे बढ़ावा नहीं दिया जाता है अज पूरा वर्ल्ड ब्लोक्चेन टेकनलोजी को अड़ेपट कर रहा है और हमारे देश में ब्लोक्चेन टेकनलोजी तो बहुत दूर की बात रही Cryptocurrency जैसी चीज़ को जो कि Blockchain Technology का पार्ट है जो कि काफी Secure Transaction हो दे हैं जिसमें और Decentralize है जो कि पूरी तरह से उसको Legalize नहीं किया जा रहा तो मेरा मानना है इसको Legalize किया जाए जल्दी से जल्दी और इस मुहिम में आप सभी जुड़ें आप सभी सरकारता के सुझाप पहुचाएं I support Crypto Twitter के उपर Trend करें जादा से जादा इस वीडियो के लिंक में description में पटेशन लिंक दिया हुए वह आप अपर अपना Sign Up करें अपना Support दें Thank you very much Global Raashid here दोस्तों Bitcoin की क्या क्या Advantage है उसके बारे में जानते हैं दोस्तों सबसे पहले अगर हम बात करें Bitcoin की transaction speed की तो Bitcoin की जो transaction speed है वो बहुत ज़्यादा fast है और Bitcoin की जो transaction charges लगते हैं काफे से person है जो की इंडिया से बाहर रहते हैं इंडिया में payment बेजते हैं या जो business man है चोड़े business man है वो वहाँ से कुछ भी समान purchase करते हैं या business करते हैं लेंदेन करते हैं उसकी जो transaction charges करते हैं वो Bitcoin में बहुत ही ज़्यादा कम है easy है अगर हम use करने की बात करें Bitcoin को तो जो बहुत ज़्यादा आसान है आप mobile से कहीं पर भी इंटरनेट के साथ connect करके इसे use कर सकते हैं स्तेमाल कर सकते हैं और Bitcoin की कोई भी limitation नहीं है suppose कि जी आप bank के दुवारा कोई भी काम कर रहे हैं तो उसमें एक limit होती है कितने रुपे से उपर का आप check fill नहीं कर सकते इतने रुपे से उपर आप cash deposit नहीं कर सकते withdrawal नहीं कर सकते लेकिन Bitcoin में ऐसी कोई भी limitation नहीं है आप जितना चाहें जी स्त्रीके से चाहें आप amount transfer कर सकते हैं और तीसरा किसी भी third party या कोई भी interruption बीच में नहीं है चोथा अगर हम देखें ये Bitcoin की जो है दिन परते दिन जो value है वो increase हो रही है 2009 में Bitcoin की शुरुआत हुई थी और तब जो Bitcoin का price था वो था लगबख 4-5 रुपे और आज अगर हम 9 साल की बात करें 9 साल में जो Bitcoin ने जो है 15,00,00 इंडियन रुपीज लगबख 20,000 डोलर तक का जो price है वो hit किया है और इन ही चीजों के चलते इन ही benefits को देखते हुए Japan, America, Canada, Australia, Singapore जैसी country ने Bitcoin को legal भी किया है और काफी ऐसे देश है जहां पर Bitcoin के जो है ATM भी available है दोस्तों जैसे नरिंदर मोदी जी ने एक नारा दिया था Digital India तो मैं 100% शूर हूँ आने वाले टाइम में जो Digital India का जो नारा है उसमें Bitcoin जो है काफी बड़ा योगदान दे सकता है जोस्तों इस वीडियो का आप जादे जादा अपने freds में share कीजिए Hey everyone, I'm Purkhah from Crypto Media Channel मैं authorities से सब यही request करूँगे कि वो Cryptocurrencies को ban नहीं करें और एक effort डालें इस पूरे माटा को legally regulate करने का I support crypto, do you? Hello friends, मैं हूँ Eddie, Crypto India Channel से और मैं ये बात नहीं करूँगा कि कैसे Cryptocurrencies के कारण काफी सारी housewife, बेरोजगार लोग या कोई ऐसा इंसान जिसकी salary इतनी जादा नहीं है और वो अपने बच्चे को अच्छे स्कूल में भीजना चाता है उनको एक रोजगार देता है और उनको एक पैसा कमाने का जरिया देता है ताकि वो अपने जो basic needs से उसको पूरा कर पहें तो दोस्तों मैं यहाँ बात करूँगा technology की और technology की बात करेंगे तो मैं example देना चाहूँगा आपको internet जब internet का जनम हुआ था तो America ने यह नहीं बूला था क्योंकि यह नई technology है और हम इसको समझते नहीं है तो इसको रोग देना चाहिए America ने लोगों को freedom दी वहाँ की government ने लोगों को freedom दी कि जाओ इस technology के साथ खेलो इसको discover करो और उसके बाद हम यह decide करेंगे कि यह technology हमको help कर सकती है कि नहीं कर सकती है उन्होंने technology को बढ़ने का मौका दिया और आज की डेट में आप खुद देख सकते हैं internet की कारण में आपके समने बैठके video बना पा रहा हूँ बाकी YouTubers भी आप से अपनी खुद की voice शेर कर पा रहे हैं जब internet discover हुआ था हमारी देश का उसमें कोई ऐसा major part नहीं था हम यह बूल सकते हैं कि कुछ Indians ने hot meal बनाया था या कुछ अच्छी websites बनायी थी या आज की डेट में बड़े बड़े internet companies के CEOs, Indians हैं इंडिया की बात करें दोस्तों स्टार्टिंग से ही हमेशा बाकी देशों से पीछे रहा है चाहे आप America को ले लीजे चाहे आप Europe को ले लीजे या फिर आप Japan की बात कर लीजे हम दूसरी countries को example लेके चलते हैं कि हम को उनकी तरह बनना है लेकिन आज अगर बात करें तो इंडिया के पास एक बार फिर से chance है जहाँ पर वो cryptocurrency technology को ban या रोके नहीं उसको discover करे लोगों को freedom दे के उसके साथ खेले ताकि हम उसको discover कर पाएं उसका अच्छा पहलू और बुरा पहलू दोनों देखें और इस technology को use करें क्रिप्टो करेंसी जिस technology के उपर based है वो है blockchain और अगर हम यह बोलें कि Indian government अल्रेडी बात करें कि blockchain को accept करेंगे या projects चालू हो रहे हैं या internet of things की बात करते हैं तो जहां पर बाकी countries जैसे America, Japan इस technology को adapt करने की बात कर रही है उसको regulate करने की बात कर रही है उसका अच्छा पहलू, बुरा पहलू दोनों चीजों को देख रही है तो हमारे देश के पास भी एक chance है इस technology को discover करने का और इसको समझने का और अगर हम इसको रोकेंगे और इसको बैन करेंगे या इसके उपर रुकावट डालेंगे just because हम इस technology को समझते नहीं है और क्योंकि ये नहीं चीज़ है या फिर एक digital money या digital currency कहां से आगई paid currency को replace करने के लिए तो हम फिर से innovation को रोकेंगे और जो countries इस technology के साथ वापिस खेल रही है इसको समझने की कोशिच कर रही है जैसे अमेरिका, जैपैन या कोई भी बड़ी country आप ले लिजिए वो हमसे आगे निकल जाएंगे और हो सकता है आज से 10 या 15 साल बाद जाके हम ये चीज़ realize करें जब वो countries हमसे और आगे निकल जाएंगे कि शायद अब हमको cryptocurrencies को regulate करके legal कर देना चाहिए तब तक बहुत देर हो जाएगी और हमारे देश फिर से पीछे ही रह जाएगा I support crypto, do you? आईए, इस crypto revolution में हमारा साथ दीजिए अपने हक के लिए लड़िए cryptocurrency को support कीजिए एक लड़की होकर मैं आगे बढ़ रही हूँ इस revolution में पाट ले रही हूँ आप भी आगे आईए और हमारे इस message को हर जगा फेलाईए that I support crypto, we support crypto and support us मशकार दोस्तों, assalamualaikum दोस्तों मैं जिया, open for profit channel की तरफ से दोस्तों, यहाँ पे मैं नहीं, बलकि बहुत सारे YouTubers हैं, काफी मेहनत कर रहे हैं सिर्फ एक चीज़ के लिए कि cryptocurrency को India में legal किया जा सके और मैं आपको एक बात और समझाना चाहता हूँ कि इससे पहले जो government ने किया था demonetization किया था इससे बहुत सारे all over India में सबको बहुत ज़्यादा problems हुई थी आप और हम सब यह जानते हैं और उसमें हम कुछ नहीं कर सके थे क्योंकि सारा control government के हाथ में था जिती भी Fed currency थी, government के हाथ में थी तो उन्होंने जो करना था, कर दिया था लेकिन अभी बात दूसरी है government cryptocurrency को ban नहीं कर सकती है लेकिन वो try कर रही है और एक simple सी बात मैं आपको समझाता हूँ कि government cryptocurrency के against नहीं है वो यह चाहते हैं कि यह cryptocurrency को हटाके वो अपनी खुद की virtual currency डाल सकें ठीक है, लेकिन वो इसको directly ban नहीं कर सकती है क्योंकि इसको उसका control नहीं है इसलिए वो banks वगर अपके उपर pressure डाल रही है ताकि bank किसी भी transaction को support ना करे लेकिन अभी यह सही समय है कि आप, हम और जितने भी YouTubers हैं जितने भी followers हैं, जितने भी subscribers हैं उन सबसे मैं यह request करूँगा कि जो petition का form है उसको fill up कीजिए और हमें support कीजिए तो यह एक one man show नहीं हो सकता है अगर हम महनत कर रहे हैं तो मैं यह जरूरी मानता हूँ कि आप भी हमें support करिए अगर हम साथ में करेंगे जादा लोग आप अपनी आवाद उठाएंगे तो वो government तक पहुँचेगी 101% पहुँचेगी और हो सकता है कि जो media channel से, news channel से वो भी इस चीज़ को cover कर लें तो एक बार अगर media channel ने इसको पकड़ लिया तो 101% में आप से यह कहता हूँ कि government पे काफी ज़ादा pressure आएगा और उनको अपना decision reverse करना पड़ेगा नमस्कार तुर्दी इंडियन community मैं हू रॉनी कोलकाता से मेरा यह मानना है कि cryptocurrency को regulate किया जाए ना ही उस पर एसे रोक लगा दिया जाए जैसे अभी RBI ने restrict कर दिया है बैंको को कोई भी cryptocurrency individual या फिट्रिप्टो करेंसी exchanges से deal करने से हर technology का positive side भी होता है negative side भी होता है जैसे कि जब internet का भी invention हुआ था बहुत चारे लोग इसका negative aspects को बोले थे कि illegal काम में internet यूज़ हुआ खड़ाब चीज होगा अच्छा चीज जादा होगा worldwide जादा लोगों को benefit हुआ है internet से similarly जैसे internet से लोगों को फायदा हुआ है वेसे ही bitcoin या crypto currency में भी लोगों को फायदा हिया बहुत सारे benefits मिलेंगे US, Japan, Korea और बहुत सारे देशों ने cryptocurrency को legal दर्जा या फिर उसको regulate करके रखा है और इसमें कोई रोप नहीं है तो इंडिया ने ऐसा strict measure क्यों लिया कि बैंकों को restrict कर दिया और जो लोगों को खड़ाब या illegal काम करना होता है वो लोग तो definitely कोई exchange में KYC देके bitcoin या cryptocurrency buy या sell नहीं करते तो उन लोगों के लिए तो कोई यहाँ पर problem नहीं है सिर्फ जो हम लोग का जो आम आत्मी है जिसने cryptocurrency के उपर invest किया था because government ने warn किया था कि इसका रिस्क आप समझ लोग हम लोग का रिस्क समझ के bitcoin या cryptocurrency में हम लोग ने invest किया है तो अभी government या RBI को उनका responsibility नीवाने का time आया है कि जो bad actors है जो crypto या bitcoin से खड़ाब चीज कर रहे उनको हटा है ना ही banking services बंग कर दे ताकि जो normal investor है उसको problem आजा तो यही मेरे को आपके साथ share करना था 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 तो रिसेंटली जो RBI ने अपडेट भिया था कि तीन महिने के बाद वो बैंकिंग फैसलीटी बंद कर देंगे अगर हम cryptocurrency इंडिया के अंदर बाई करना चाहते हैं जैसे कि हमने पास्ट में देखा तो काफी चीज़ उसने चेंज किया है ट्रिडिशनल बैंकिंग सिस्टम की बात करें तो त्रिडिशनल बैंकिंग सिस्टम की इतनी ज़्यादा प्रोब्लम्स थी और दिफिकल्टी से दूसरी कंट्री के अंदर देना चाहते हैं अगर हम इंडिया से अमेरिका के अंदर पेमिट सेंट करना चाहते हैं तो अगर हम ट्रिडिशनल सिस्टम की बात करें तो हम इतने ज़्यादा पेपर वक के थू या फिर इतनी ज़्यादा को स्ट आख ती है इतनी बैंकिंग फैसिलिटी को बैंड करता है तो आई थिंक इंडिया जो है बाकी कंट्री से काफी ज़्यादा पीछे चला जाएगा क्योंकि हम फ्यूचर देखते हैं क्रिप्टोकरणसी के इंदर मैंने अपना फूचर देखा और काफी लोग है वह अपना फूचर देख रहा है इंड्या के अपको पता है अनुप्लेफलमेंट की कितने ही ज़ादा प्रोबलम है औरроп면 equally कौन को काम नहीं कर रहे और नको कोई जोग भी नहीं मिल रहे है ले को जो अपना decision को जो reverse करना चाहिए हम आप कहीं बोलेंगी हम सब यूट्योबर एक साथ हम काफी मैनत कर रहें इसके उपर तो आप भी इसके उपर मैनत कीजिए निचे कीटेशन में लिंक मिलेगा आप उसके उपर साइन अप कीजिए और हमें स्पोर्ट कीजिए शेर कीजिए इस वीडियो को और तो मेक अस बुव आरल एक हो गया है तो मैं चाहता हूं कि जितने भी सब्सक्राइबर हैं सब लोगं के यूट्यूबरों के वह भी एक हो जाएए और हमें जो है government को ये बताना चाहिए कि ये गलत नहीं है सबसे पहला मेरा point है cryptocurrency क्यों जो है गलत नहीं है क्योंकि अगर हमको देश में digital India लाना है देश को digital India बनाना है तो हमें cryptocurrency में काम करने से नहीं रोकना चाहिए और अगर भारत देश को अगर धर में भी सुगरू बनना है तो उसी तरह पैसे में भी सुगरू बनने के लिए उसे digital India में आना होगा और digital currency में cryptocurrency में काम करना होगा दूसरा मेरा दोस्तों है कि अगर cryptocurrency एक ऐसा platform है जहां पर जो physically damage है जिनको जिनके पास जो है काम करने का कोई साधन नहीं है उनके पास जो है मेहत नहीं कर सकते पर उगर माइंड से तेज है तो थोड़ा सा दिमाग लगा करके वो cryptocurrency की अंदर ट्रेडिंग करके अपने जिवन को सिक्योर कर सकते हैं और साथ ही साथ अपने पहलवार को भी एक अच्छा खासा जिवन दे सकते हैं तो मेरे कहने का यह मतलब है कि cryptocurrency जो है यह जो है बहुत ही अच्छा platform है हम government से appeal करते हैं RBI से appeal करते हैं अपने प्रदान मंतरी चीश से appeal करते हैं और हमारे बित्ध मंतरियं उनसे appeal करते हैं तता सारे देशवासियों से appeal करते हैं कि आप सर लोग उनसे request करिए या अपने जो petition है या जो link होते हैं जहां पर पेटिशन में साइन करके उनका अपना अपील पहुंचा सकते हैं तो आप एक जूट हो जाएए और उनको यह बास समधान की कोशिश करें तो मेरी तरफ से आप लोगों को यह अपील है कि प्लीज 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 क्रिप्टो करनसी को आप सपोर्ट करें और यह बहुत ही हमारे लिए लाग डायक है थैंड कियो बेरी मках नवसकार दोस्तो मेरा नाम है दिनिश मार दोस्तो मेरा मानना है कि आर वी आई ने जो फैसला लिया है क्रिप्टो करन्सी Price को ले से ज़्यादा इस्केम होते हैं तो उसको दोस्तों इसके ओपर कुछ ना कुछ रास्ते निकाल ले चाहिए अगर और देशों को देखकर करके यह सीखेंगे तो सीख पाएंगे कि क्रिप्टोकरंसी को लेकर के और दोस्तों के अंदर जो है ऐसे स्कूल खोले जा रहे हैं जहा आई सपोर्ट क्रिप्टो की मुहिम चला रहे हैं आप भी हमारे साथ सामिल हो और इस मुहिम को आगे लेकर के जाएं मेरा नाम है अमरपरीद सेंग और मेरे यूट्यूब चैनल है इंडियन क्रिप्टोनेटर तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं इसके लिए कुछ एक revolution है इस revolution का part बने इस revolution का part बनने के लिए आपको पटीशन मिल जाएगा link में उस petition को sign in करा है और बस उदर जहां के आपको इतना सा ही काम करना दोस्तों इसमें आप किसकी भलाई किसकी बुराई मत देखिए इसमें आप अपनी और अपनी बुराई और अपनी बुराई अगर आपको थोड़ा सा भी खुशी दी है या थोड़ा सा भी दुख दी है मैं दुख की में बात कर रहा हूँ क्योंकि वो आपके एमोशन के साथ तो जुड़ा है आपको इसमें दुख दिया है यहां तो आपको उसमें खुशी दी है वो आपके एमोशन के साथ जुड़ी नमस्कार दोस्तों मैं सार तक एक बार फिर से आगे रहे आपर वापिस आज आप सभी से आपर मैं बात करनों क्रिप्टो करेंशी के बारे में तो यहां पर आप सभी लोगों को एक चीज़ मैं बता दू कि अगर हम कुछ देर के लिए क्रिप्टो करेंशी को यहां पर हम एक ऐसा माध्या में उन स्टार्ट अपों को प्रवाइड करा सकती है, क्रिप्टो करंशी एक ऐसा माध्या में कि आज जो jobless people है आज उनको job provide करा सकती है और यह एक इसने करके दिखाये जो अभी तक पर jobless पे उनको इसने एक नया रस्ता प्रवाइड करें जिससे यहां पर सभी लोग जो यहां पर jobless है जिसके पास यहां पर job नहीं है जो यहां पर महिला अभी घर में बैठे-बैठे सोचती रहती कि क्या करूं क्या करूं क्या करूं तो वो भी आज क्रिप्टो करंसी के माध्यम से आपका कमार है आज जो बच्चा अपने स्कूल की पढ़ाई के लिए अपनी कॉलिज की पढ़ाई के लिए अपनी यूनिवस्टी की पढ़ाई के लिए सोचता रहता था पैसे कार से लाओ तो आज उसको भी क्रिप्टो करंसी ने एक नया रस्ता प्रोइड कर है तो ये कमाल है क्रिप्टो करणसी को और आज अगर हम चाहते कि इस क्रिप्टो करणसी को अपने देश में बनाया रख सके तो आज हम सभी को इसके लिए एक जूत होना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर मैं बता दूँ कि अबाज उठाईए क्योंकि अभी नहीं तो कभी नहीं आज सपोट क्रिप्टो